हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नितेश वर्मा। आज की वीडियो में हम जानेंगे Tab Key के बारे में कि Tab Key किस तरह प्रयोग किया जाता है अलग-अलग कार्यों के लिए। तो चलिए वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए हम स्टार्ट करते हैं। आप प्रॉपरली लास्ट तक अगर इस वीडियो पे आए हैं तो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और देखने के बाद अगर आपको अच्छा लगे तो ही लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, वरना डिसलाइक मार के छोड़ के चले जाइएगा। तो चलिए देखते हैं। देखिए, हम Tab Key के बारे में छः आपको यूज करने के लिए ट्रिक बताएंगे जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है अगर आप एक कंप्यूटर यूजर हैं तो। तो चलिए सबसे पहले हम एम एस ऑफिस के अंतर्गत ms word से स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, जैसे मान लीजिए हम ms word में कुछ कार्य करते हैं तो हमारा जो ये रूलर बार है ये one two three four five six लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, इसके अकॉर्डिंग ये हमारा Tab Key काम करता है। जैसे मान लीजिए Tab Key प्रेस करेंगे तो देखिए ये यहाँ पे आ गया, 0.5 का ये स्पेस देता है, ये यहाँ पे आ गया, ये यहाँ पे आ गया, ऐसे करके आएगा। अब जैसे हमने टाइप किया कंप्यूटर, अगर स्पेस की प्रेस करते हैं तो हमारा एक अक्षर का स्पेस मिलेगा, लेकिन यहीं पे Tab Key प्रेस करते हैं तो हमारा जो ये रूलर बार है यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, इसके अकॉर्डिंग ये चलेगा। देखिए यहाँ प्रेस किए तो ये 3 नंबर पे के सामने आ गया, यहाँ प्रेस करेंगे तो ये 0.5 के स्पेस पे आ गया, यहाँ पे 4 पे, ऐसे करके आएगा। अगर आप सेट करते हैं, जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पे क्लिक कर दिया तो देखिए यहाँ पे सेट हो गया, यहाँ पे क्लिक कर दिया तो यहाँ पे सेट हो गया। अब हम जब टाइप करेंगे तो डायरेक्टली यहीं पे जाएगा। जैसे मान लीजिए यहाँ पे हमने लिख दिया मेमोरी, मेमोरी। अब जब हम Tab Key प्रेस करेंगे तो देखिए ये यहाँ पे सेट है, यहाँ पे आ गया। अगर यहाँ भी कुछ अगर लिख दिए जैसे CPU, अब Tab Key प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ पे सेट किए हैं, यहाँ पे आ गया। तो ये हो गया हमारा पहला यूज। अब दूसरा यूज क्या है कि अगर मान लीजिए हम कोई टेबल इंसर्ट किए हैं, अगर इसमें हम कुछ काम करना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पे लिख दिया 10, अग-, अगले में जाना है तो माउस का सहारा मत लीजिए, बस Tab Key प्रेस कीजिए तो यहाँ पे लिख सकते हैं 20, यहाँ पे लिख सकते हैं 30 और Tab Key प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा 40। अगर आपको रिक्वायरमेंट है कि और हमारा एक टेबल इंसर्ट हो जाए रो कॉलम, तो आप फिर Tab Key प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ से ये हमारा इंसर्ट हो गया। तो Tab Key की मदद से हम एक रो और एक कॉलम को भी इंसर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट जो है हमारा वो ट्रिक है कि Tab Key के किसी डॉक्यूमेंट के डायलॉग बॉक्स या किसी कोई फॉर्म भरते हैं तो उसके अगले ऑप्शन पे जाने के लिए किया जाता है। जैसे मान लीजिए हमको इस टेक्स्ट को बोल्ड करना है तो हम इस टेक्स्ट को सिलेक्ट किए, ठीक है, और ये डायलॉग बॉक्स यहाँ से हमने ओपन कर लिया, ठीक है।
ओपन करने के बाद आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा फॉन्ट का ये डायलॉग बॉक्स हो गया। तो अब टैब की जब प्रेस करेंगे, अगर मान लीजिए यहाँ पे है, टैब की प्रेस करेंगे तो देखिए अगले यहाँ पे आ गए, यहाँ पे आ गए, अगले ऑप्शन पे इसके जाने के लिए किया जाता है। इससे आप माउस का प्रयोग नहीं कर सकते हैं, keyboard से अपने वो ऑप्शन को एक्टिवेट कर सकते हैं। अब एरो की की मदद से अप डाउन भी कर सकते हैं और टैब की की मदद से हम जा सकते हैं और आ सकते हैं। अगर हमको डबल स्क्रैच थोड़ देना है तो हम इस, इस पे आके हमको क्या करना है, इंटर की प्रेस कर देना है या माउस के सहारे इस पे भी क्लिक कर देंगे तो ये हमारा लग जाएगा डबल मार्क। तो देखिए ये लग गया डबल मार्क। तो I hope आप लोग को समझ में आ रहा होगा इजीली और आसानी से। अब नेक्स्ट जो इसका ट्रिक है कि टैब से किसी ऑप्शन को मेनू को एक्टिवेट करने के बाद हम टैब की की मदद से एक ऑप्शन से दूसरे ऑप्शन पे जा सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप alt key प्रेस करेंगे तो सारे एक्टिवेट हो जाएंगे हमारे ऑप्शन। अब टैब की प्रेस करेंगे जैसे ही तो देखिए ये होम टैब पे आ गया, अगले ऑप्शन पे जा रहा है। टैब की जब प्रेस कर रहे हैं तो जिसका भी इस्तेमाल करना है आप इजीली यहाँ से कर सकते हैं। तो देखिए इसका हम उदाहरण दिखा, जैसे मान लीजिए टेक्स्ट सेलेक्ट कर लिए, इसको हमको बोल्ड करना है तो अल्ट के साथ मेनू एक्टिवेट कर दीजिए और एच प्रेस कर दीजिए और आप आ जाएंगे होम में। अब टैब की की मदद से बोल्ड पे जाइए। देखिए हम अगले ऑप्शन पे जा रहे हैं बोल्ड पे, देखिए हम बोल्ड पे आ गए और इंटर की प्रेस कर दीजिए तो हमारा टेक्स्ट बोल्ड हो जाएगा। तो आपको ये भी ट्रिक जान के कैसा लगा चैट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अब अगले ट्रिक की बात करते हैं कि जब भी हम इंटरनेट से कोई फॉर्म भरते हैं, जैसे मान लीजिए ये हमारा रहा इंटरनेट में फॉर्म, जैसे ट्रिपल सी का फॉर्म है ये। अगर मान लीजिए यहाँ पे अगर नाम लिखते हैं, जैसे पेरेंट्स का नाम लिखने के बाद आप टैब की प्रेस करेंगे तो अगले ऑप्शन पे आएंगे, माता का नाम, उसके बाद से डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद से कैटेगरी, उसके बाद से व्यवसाय। इसी तरह आप अगला भर सकते हैं, आपको माउस से क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है, टैब की के सहारे प्रयोग कर सकते हैं। और एक इसका और बेहतरीन यूज है कि अगर आप विंडोज़ के अंतर्गत कई सॉफ्टवेयर ओपन किए हैं तो आप जिसको पार्टिकुलर ओपन करना चाहते हैं तो अल्ट के साथ टैब की प्रेस करेंगे तो आपकी स्क्रीन पे आएंगे। देखिए, और केवल अब अल्ट के साथ टैब की प्रेस करके केवल टैब की को प्रेस करते रहिए, alt key को दबाए रखें और टैब की केवल प्रेस करते रहिए। तो जो भी सॉफ्टवेयर ओपन हुआ है उस पर अगर आप जाना चाहते हैं, जैसे हमको टैली पे जाना है तो हम यहाँ से टैली पे लाकर छोड़ देंगे। उसी तरह हमको अब वर्ड पे जाना है तो वर्ड पे लाकर छोड़ देंगे। उसी तरह हमें डेस्कटॉप पे जाना है तो डेस्कटॉप पे लाकर छोड़ देंगे, ये हमारा चला जाएगा। तो I hope आप लोग को वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलिएगा और ऐसे ही जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर पसंद आए तो अन्य लोगों को शेयर भी कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।